Welcome to class and test. अब यहाँ हम लोग देखेंगे सॉर्ट का एडवांस्ड। सॉर्ट का यूज़ करना आपको आ गया। सॉर्ट क्या होता है ये देख लीजिए। अब एडवांस्ड सॉर्ट का उपयोग करना देखते हैं। अब ये जो आप सॉर्ट कर रहे थे अल्फाबेटिकली बढ़ते या घटते क्रम में या मार्क्स के अनुसार घटते बढ़ते क्रम में, हम क्या कर रहे हैं यहाँ पर पूरा का पूरा जो फ़र्स्ट रो में जो एंट्री है आपका टेबल का हेडिंग, उस पूरे रो को सेलेक्ट किए, ओके। और पूरे को सेलेक्ट करने के बाद, ठीक है, पूरे हम सेल्स को ना सेलेक्ट किए बल्कि सिर्फ़ हेडिंग को सेलेक्ट किए हैं। उसके बाद डाटा में जाते हैं और ये देखिए डाटा टूल्स में आए और ये रहा आपका सॉर्ट। क्लिक करते हैं सॉर्ट पर। सॉर्ट पर क्लिक करेंगे तो एक्सपैंड द सिलेक्शन आ गया ये ऑप्शन, तो आप इसे कैंसिल कर दें, क्लियर। और उसके बाद आप इसे क्या करें, पूरे के पूरे सेल्स की जो एंट्री है जिसको कि आपको सॉर्ट करना है, पूरा सेल्स आप सेलेक्ट कर ले। देखिए मैंने कितनी आसानी से सेलेक्ट किया, शिफ्ट बटन और राइट एरो से सेलेक्ट किए, ठीक है। उसके बाद कंट्रोल शिफ्ट दाबे हुए डाउन एरो को क्लिक करेंगे, एक बार में ही पूरा का पूरा सेलेक्ट हो गया। डाउन एरो करके मैं देख लिया और उसके बाद ऊपर जाते हैं स्क्रॉल करके और डाटा में सॉर्ट में आते हैं, तो देखिए हमारे को सॉर्ट का विंडो आ गया, क्लियर। तो किस तरह से आप ये सॉर्ट का एडवांस्ड विंडो ला सकते हैं। अब यहाँ हम चाहते हैं क्या कि सबसे पहला तो जो सॉर्टिंग जो हो वह हो नेम के अनुसार, क्लियर, और वो अल्फाबेटिकली हो। फिर ऐड लेवल, दूसरा जिसको सबसे ज्यादा नंबर आया है वो सबसे ऊपर रहेगा, ठीक है। तो सेकंड हम ऑप्शन दिए क्या, टोटल के अनुसार, तो यहाँ से हम सेलेक्ट करेंगे और टोटल को लेंगे। टोटल स्मॉलेस्ट टू लार्जेस्ट नहीं बल्कि largest to smallest. Sort on क्या होगा, cell values, cell colour, font colour, ये सब के अनुसार नहीं, सिर्फ सेल वैल्यूज, क्लियर है। थर्ड हम लेते हैं ऐड लेवल। तीसरा आप देख लीजिएगा मैथ को में जिसको ज्यादा नंबर होगा उसके अनुसार ले लीजिएगा। तो ये नहीं कहकर हम कहते हैं कि तीसरा आप क्लास के अनुसार ले लीजिए, थर्ड ऑप्शन दे दिए क्लास। तो इस तरह से आप मल्टीपल ऑप्शन सॉर्ट का यहां से एडजस्ट कर सकते हैं, ले सकते हैं। और उसके बाद ओके क्लिक कीजिए, कोई दिमाग खर्च नहीं करना है, आपके ऑप्शन के अनुसार, आपके ऑर्डर के अनुसार यह सॉर्ट हो चुका है। आप देख सकते हैं ये सॉर्ट हो गया है। तो बड़ा सिंपल है, आसानी से किए। कैसे किए, क्लास से सिलेक्ट करते हैं, शिफ्ट बटन दाबे हुए राइट साइड में बढ़ रहे हैं, राइट एरो से, क्लियर। कंट्रोल और शिफ्ट बटन प्रेस किए, कौन कौन बटन, कंट्रोल और शिफ्ट, और डाउन एरो का एक बार क्लिक करेंगे पूरा का पूरा हमारा सेलेक्ट हो गया। कीबोर्ड की मदद से फास्टली सेलेक्ट करना आप देखें। अब क्या करते हैं, होम में जाते हैं, दूसरी मेथड देख रहे हैं होम में, और यहां भी रहता है सॉर्ट एंड फिल्टर में custom sort, clear. Custom sort click किए। अब यहां से आप कुछ को हटाना चाहते हैं, देन बाय ये ऑप्शन आप हटाना चाह रहे हैं, डिलीट लेवल, इसे भी हटाना चाह रहे हैं, डिलीट लेवल, और सॉर्ट जो करना चाह रहे हैं वो चाह रहे हैं कि आप कि क्लास के अनुसार पहला सॉर्टिंग होगा, तो सबसे पहले आप क्लास ले लीजिए, फिर ऐड लेवल, उसके बाद आप चाह रहे हैं क्या कि टोटल मार्क्स के अनुसार हो, जिसको सबसे ज़्यादा नंबर रहे वो सबसे ऊपर रहेगा। तो लार्जेस्ट टू स्मॉलेस्ट, क्लियर। और ओके क्लिक करते हैं तो देखिए क्लास के अनुसार असेंडिंग हुआ। सबसे पहले पूरा क्लास वाइज आपका अरेंज हो गया, सॉर्ट हो गया। दूसरा आपको टोटल मार्क्स के अनुसार सबसे ज्यादा नंबर जो क्लास में वन में था वो सबसे ऊपर, और वो डिक्रीजिंग ऑर्डर में देखिए आ गया। और देखिए क्लास टू का भी देखिए, क्लास टू में सबसे ज्यादा नंबर किसे है, साहिल कुमार को, और उससे जो कम आया है वो आपका नीचे की तरफ बढ़ते जाइए, वो हो गया। फिर इसी तरह से क्लास थ्री का भी सॉर्ट हो गया। तो इस तरह से आप आसानी से सॉर्ट का प्रयोग कर सकते हैं। लेकिन जैसे जैसे नीचे जा रहे हैं, ऊपर का हेडिंग गायब है ना, तो हमें पता नहीं चल रहा है कि किसमें क्या एंट्री है, तो वो तो आप जानते हैं। फिर आप व्यू में जाते हैं और क्या करते हैं, फ्रीज पेन्स कर देते हैं। फ्रीज पेन का उपयोग जानते हैं, तो देखिए आसानी से फ्रीज पेन हम यू की लगाएँ और वो देख लिए। तो इस प्रकार से आप कस्टम सॉर्ट भी कर सकते हैं और फ्रीज पेन्स लगा करके आप किस कॉलम में क्या एंट्री किए हैं वो देख सकते हैं। Thank you.